Hello students, welcome back to my channel. Corporate restructuring इस चैप्टर की सीरीज चल रही है। ऑलरेडी इस चैप्टर के बेसिक्स हम लोग पहले वाले वीडियोस में कवर कर चुके हैं, जिसके अंदर मैंने आपको सिखाया था कि journal entry and capital reduction account कैसे प्रिपेयर करते हैं। अगर आपने वो वीडियोस अब तक नहीं देखा है तो आपको आई बटन पे मिल जाएगा, वरना मैं उसका एक लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। बात करें इस वाले वीडियो की, तो इस वाले वीडियो में जो एग्जाम्पल हम लोग सॉल्व करने वाले हैं उस एग्जाम्पल में हम लोग journal entry and capital reduction तो अकाउंट बनाएंगे ही बनाएंगे, उसके साथ साथ मैं आपको balance sheet बनाना भी सिखाऊंगा। ठीक है, तो जैसे कि आपको पता है कि क्वेश्चन दो पार्ट में डिवाइडेड होता है, एक balance sheet एंड एडजस्टमेंट दिया होता है। जो balance sheet हम लोग को क्वेश्चन में दिया रहता है वो ओल्ड balance sheet होता है। इस balance sheet के अंदर जब ये जर्नल एंट्रीज को हम लोग इनकॉर्पोरेट कर देते हैं तो हम लोग को नया balance sheet मिल जाएगा। ठीक है, तो ये नया balance sheet कैसे बनाना है ये मैं आपको सिखाऊंगा इस वाले वीडियो में। आगे बढ़ते हैं डायरेक्टली हमारे एग्जाम्पल की ओर। इस एग्जाम्पल में हम लोग journal entry, capital reduction and balance sheet तीनों चीजें बनाएंगे। ठीक है, ओके, सो क्वेश्चन में बोला है the following is a balance sheet of Moon Limited. जिस कंपनी का journal entry हम लोग बनाने वाले हैं उस कंपनी का नाम क्या है? Moon Limited. तो मैं एक काम करता हूँ, डायरेक्टली जाके पहले तो जर्नल एंट्रीज के ऊपर डाल देता हूँ journal entries in the books of Moon Limited. ठीक है, ओके। फिर उसके बाद हम लोग को क्या करना है, एक एक एडजस्टमेंट रीड करना है एंड साथ साथ में हम लोग को क्या करना है, हमारा journal entry पास करना है। सो ये हमारा लाइबिलिटी दिया है balance sheet में, लाइबिलिटी साइड दिया है, इससे हमारा कोई लेना देना नहीं है। फिर उसके बाद यहाँ पर एसेट साइड का डेटा दिया है, इससे भी हमको फिलहाल कोई लेना देना नहीं है। नोट्स टू accounts दिया है यहाँ पर, ठीक है, ओके। उसके बाद यहाँ पर दिया एडजस्टमेंट, इस एडजस्टमेंट से ही हमारा सम शुरू होता है। सबसे पहले बोला है फॉर रिकंस्ट्रक्शन को अंडरलाइन कर देता हूँ। रिकंस्ट्रक्शन इस वर्ड से पता चलता है कि कॉर्पोरेट Restructuring का सम है। ठीक है, और हम लोग को सम में बोला है, इसको मैं हाईलाइट कर देता हूँ, रिड्यूस करने बोला है। क्या रिड्यूस करने बोला है? इक्विटी शेयर कैपिटल को रिड्यूस करना है। ठीक है, इक्विटी शेयर्स को क्या करना है, रिड्यूस करना है। उन्होंने बोला है बाय नाइन, मतलब नौ रुपए से कम करना है। ठीक है, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि ना इक्विटी को कम करने की journal entry क्या है। इक्विटी को कम करने की journal entry है equity share capital account debit to फिर से इक्विटी शेयर कैपिटल, ऊपर वाला ओल्ड है नीचे वाला न्यू है, और to capital reduction account, to capital reduction account. अब इसका अमाउंट कैसे निकालना है एकदम ध्यान से और अच्छे से देखना। सबसे पहला काम क्या करना है, हम लोग को जाना है शेयर कैपिटल देखना। देखो यहाँ पर शेयर कैपिटल कितना दिया है, यहाँ पर शेयर कैपिटल दिया हुआ है फाइव लैक्स, राइट। लेकिन है ना हम लोग को इसमें से ये नहीं पता कि इक्विटी कितना, प्रेफरेंस कितना, तो मैं नोट्स टू accounts देखता हूँ। नोट्स टू accounts यहाँ दिया हुआ है, ये रहा, ठीक है। देखो यहाँ पर दिया इक्विटी फोर्टी थाउजेंड इक्विटी शेयर्स है दस रुपए के, वैल्यू है चार लाख, तो मैं ये चार लाख जाके कहाँ लिख दूंगा, ओल्ड के सामने या।
ठीक है। और ये आया कैसे ये भी मैं शो कर देता हूँ, फोर्टी थाउजेंड और एक शेयर दस रुपये का, ठीक है, ओके। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज जो रिड्यूस हो रहा है, कितने से रिड्यूस हो रहा है, उन्होंने बोला है रिड्यूस बाय नाइन, नौ रुपये से कम हो रहा है ना, तो हम लोग क्या करेंगे, Capital Reduction के सामने जाएंगे, यहाँ लिख देंगे फोर्टी थाउजेंड इंटू नाइन। तो फोर्टी थाउजेंड इंटू अगर नाइन करे तो कितनी वैल्यू आएगी, फोर्टी थाउजेंड इंटू नाइन आ रहा है तीन लाख साठ हज़ार, ये तीन लाख साठ हज़ार आ जाएगा यहाँ पर। एंड जो हमारा न्यू इक्विटी शेयर कैपिटल है ये वाला, ठीक है, इसको हम लोग बोलते हैं न्यू इक्विटी शेयर कैपिटल, ये कैसे मिलेगा, चार में से तीन साठ गया तो कितना बचेगा, चालीस हज़ार। इसका नरेशन क्या आएगा, इसका नरेशन आएगा being equity share capital reduced, ठीक है। मैं आपको फिर एक बार बता दूं, ये सेम चैप्टर का लॉजिक इसमें यूज हो रहा है जो हमने इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन में किया था, जो आपको एफ ए फाइव में था, ठीक है, उसमें भी हम लोग ऐसी Capital Reduction की चीज़ें करते थे। आगे बढ़ते हैं, सेकंड पार्ट में जाते हैं। सेकंड पार्ट में बोला है कि टेन परसेंट प्रेफरेंस शेयर्स को क्या करना है, रिड्यूस करना है बाय फोर्टी, ठीक है, बाय फोर्टी। तो ये जो टेन परसेंट है ना, टेन परसेंट कहाँ दिया है, देखो नोट्स टू accounts के अंदर दिया है, ten thousand ten percent cumulative preference shares of rupees hundred each दिया है, और यहाँ पर आ रहा है वन लाख। ओके, यहाँ पर है ना थोड़ा प्रिंटिंग मिस्टेक है, इसको मैं चेंज कर देता हूँ। ये ना हंड्रेड नहीं है, ठीक है, ये टेन रुपीज़ है, ठीक है, और ये ना फोर्टी नहीं है, ये फोर है, ठीक है, ये फोर है, यहाँ पर ये टेन है, because ten thousand into ten करेंगे ना तो ही एक लाख आ सकता है, करेक्ट, ठीक है। तो एक काम करते हैं, सबसे पहले तो अगर प्रेफरेंस शेयर्स, जो पुराने प्रेफरेंस शेयर्स है उसका परसेंटेज कितना है, टेन परसेंट, तो मैं लिख देता हूँ टेन परसेंट प्रेफरेंस शेयर, ये ओल्ड प्रेफरेंस शेयर्स है ना, तो ten percent preference share capital account debit, एक लाइन छोड़ के यहाँ पर टू न्यू आएगा। न्यू का है ना उन लोगों ने परसेंटेज कहीं दिया है कि मैं चेक कर लेता हूँ। हाँ देखो ये रहा, इस एडजस्टमेंट में दिया, डी में दिया, raise the rate of preference dividend to thirteen percent. इसका मतलब जो नया प्रेफरेंस शेयर्स आने वाला है ना उसका नाम कितना रहने वाला है, थर्टीन परसेंट प्रेफरेंस शेयर्स। अच्छा इसी में ना डिबेंचर का भी रेट दिया है मुझे न्यू वाला, इसका मतलब यहाँ पर हाँ देखो एडजस्टमेंट नंबर थ्री में ना डिबेंचर्स को भी कम करना है, कम करेंगे तो डिबेंचर की एंट्री, प्रेफरेंस की एंट्री और इक्विटी की एंट्री सेम होती है, ठीक है। तो यहाँ मुझे नाम मिल चुका है, जो मेरा नया प्रेफरेंस शेयर है उसका नाम है थर्टीन परसेंट, तो मैं यहाँ लिख दूंगा thirteen percent preference share capital और टू Capital Reduction, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ टू Capital Reduction अकाउंट, ठीक है। सबसे पहला काम तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ एक लाख, ठीक है। ये एक लाख कैसे आया था ये भी मैं दिखा देता हूँ यहाँ पर, टेन थाउजेंड इंटू टेन, ठीक है, और हमको रिड्यूस करने बोला है बाय फोर, ठीक है, बाय फोर बोला है, ये रहा बाय फोर्टी दिया था, एक्चुअली फोर्टी नहीं है, फोर रुपीज़ है, ठीक है। तो यहाँ पर आएगा टेन थाउजेंड शेयर्स है, मल्टीप्लाई कर देंगे फोर से, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा फोर्टी थाउजेंड, ठीक है। सो ये बीच का अमाउंट कैसे मिलेगा, ये हो जाएगा सिक्सटी थाउजेंड। इसका नरेशन क्या आएगा, इसका नरेशन आएगा being preference share capital reduce, being preference share capital रिड्यूस्ड, ठीक है। उसके बाद जाएंगे थर्ड पार्ट में। थर्ड पार्ट में अगेन क्या चीज़ कम हो रहा है, डिबेंचर, 8% डिबेंचर, ओल्ड डिबेंचर है, ठीक है, क्या हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है। अगेन मैं बता दूं ये जो चीज़ें हैं ना ये क्रेडिट में, क्रेडिट की चीज़ को कम करने के लिए क्या करना पड़ता है, डेबिट। तो मैं जाता हूँ यहाँ पर जाके डाल देता हूँ 8% डिबेंचर अकाउंट क्या हो जाएगा, डेबिट। क्रेडिट की चीज़ को कम करने के लिए क्या करना पड़ता है, डेबिट। टू जो नया आने वाला है उसका परसेंटेज है 13.5% डिबेंचर्स, तो यहाँ मैं लिख देता हूँ 13.5% डिबेंचर्स। कहाँ दिया मैं आपको दिखा भी देता हूँ, यहाँ पर दिया था, ये रहा जो नया डिबेंचर आने वाला है उसका रेट ऑफ इंटरेस्ट है thirteen percent, 13.5%, और यहाँ पर आ जाएगा Capital Reduction अकाउंट, ठीक है। पुराना जो डिबेंचर था ना उस डिबेंचर का वैल्यू मुझे यहाँ से मिल जाएगा, ये रहा, यहाँ दिया है 2 लाख रुपए। मैं पुराने डिबेंचर के सामने जो ओल्ड डिबेंचर होता है जो अपना डेबिट में होता है वहाँ लिख देता हूँ 2 लाख। और कितने से कम करना है वो उसके लिए हम लोग को एडजस्टमेंट देखना पड़ेगा। उन्होंने बोला है रिड्यूस बाय 10%, तो कोई टेंशन नहीं है, 2 लाख का 10% निकालेंगे, 2 लैक्स इंटू 10% करेंगे तो 20,000 आएगा। मैं यहाँ लिख देता हूँ 20,000। करना कैसा ये भी दिखा दूँ क्या, यहाँ पर आएगा 2 लाख इंटू 10%, 2 लाख इंटू 10 डिवाइड बाय 100, तो आ रहा है 20,000। वो आएगा Capital Reduction के सामने। तो जो बचा हुआ 80,000 है वो कहाँ आ जाएगा, वो आ जाएगा हमारे न्यू 13% डिबेंचर के सामने, ठीक है। नरेशन क्या आएगा, बीइंग डिबेंचर रिड्यूस्ड। ओके, आगे बढ़ते हैं, एंट्री नंबर 4 में जाते हैं। इसमें देखते हैं कुछ नया है क्या। इसमें बोला है ट्रेड क्रेडिटर्स को राइट ऑफ करना है। राइट ऑफ करना है मतलब क्या करना है, रिड्यूस करना है। ट्रेड क्रेडिटर्स कहाँ पर दिया है, लाइबिलिटी साइड में दिया है। लाइबिलिटी मतलब क्रेडिट, क्रेडिट की चीज़ को कम करने के लिए क्या करना पड़ेगा, डेबिट, राइट। तो मैं जाता हूँ ट्रेड क्रेडिटर्स क्रेडिट में दिया है तो मैं इसको क्या कर दूंगा, डेबिट में लिख दूंगा। यहाँ मैं डाल दूंगा trade creditors account debit, trade creditors account debit to Capital Reduction. देखो Capital Reduction है ना, नॉमिनल अकाउंट है, और जब जब हमको प्रॉफिट होता है, अगर मेरी लाइबिलिटी की वैल्यू कम हो रही है तो मुझे प्रॉफिट हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है तो नॉमिनल अकाउंट क्या हो जाते हैं, क्रेडिट हो जाते हैं। तो इसलिए trade creditors account debit to Capital Reduction, क्योंकि क्रेडिटर्स की वैल्यू कम हो रही है। कितने से कम हो रही है, कम हो रही है 1/3। तो मेरे को पहले देखना पड़ेगा क्रेडिटर्स का अमाउंट है कितना। देखो ये रहा क्रेडिटर्स, क्रेडिटर्स का अमाउंट दिया है 6,60,000। सो हम लोग क्या करेंगे, 6,60,000 इंटू 1/3 बोला है तो 1 डिवाइड बाय 3। तो ज़रा चेक करते हैं कितना आंसर आ रहा है। 6,60,000 इंटू 1 डिवाइड बाय 3 करें तो आ रहा है 2,20,000। तो मैं जाता हूँ यहाँ जाके लिख देता हूँ 2,20,000, 2,20,000 यहाँ भी और 2,20,000 यहाँ भी। नरेशन क्या आएगा, बीइंग क्रेडिटर्स रिड्यूस्ड या रिटर्न ऑफ, ठीक है। ओके, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद बोला है मशीनरी, ये इंपॉर्टेंट है। मशीनरी देखो, मशीनरी है ना एसेट, एसेट मतलब डेबिट में होता है। डेबिट की चीज़ को कम करने के लिए क्या करना पड़ता है, क्रेडिट करना पड़ता है। तो मैं ना पहले एंट्री में क्या लिख दूंगा, टू मशीनरी, ठीक है, क्रेडिट कर दिया। ऊपर किसका नाम आएगा, सी आर। तो journal entry बनेगी Capital Reduction account debit to machinery. देखो लॉजिकली सोचो, एसेट्स अगर इंक्रीज होता है तो फायदा होता है, और अगर एसेट्स की वैल्यू कम हो रही है तो नुकसान हो रहा है। जब जब नुकसान होता है ना तो Capital Reduction डेबिट हो जाता है। यहाँ मेरे एसेट्स की वैल्यू कम हो रही है कैसे पता चला? देखो मशीनरी उन्होंने बताया मशीनरी को रिड्यूस करना टू वन लाख फोर्टी, यहाँ कितना दिया है, यहाँ पर दिया है टू लाख सिक्सटी। पहले मशीनरी टू लाख सिक्सटी था, अभी वो लोग बोल रहे हैं कम होके कितना हो गया वन लाख फोर्टी, तो कितने से कम हो गया कैसे पता चलेगा? जब भी टू आता है ना टू, तो हम लोग को डिफरेंस अमाउंट लेगा, ये याद रखना। Two lakh sixty minus one lakh forty, तो डिफरेंस अमाउंट है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है। मशीनरी कितने से कम हो रहा है, वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड से कम हो रहा है। तो मैं एंट्री में जाऊंगा, एंट्री में क्या करेंगे, Capital Reduction अकाउंट क्या हो जाएगा, डेबिट हो जाएगा। डेबिट क्यों हो रहा है Capital Reduction? बिकॉज हमको लॉस हो रहा है, एसेट्स की वैल्यू कम हो रही है, और एसेट्स डेबिट में था तो उसको कम करने के लिए क्या करना पड़ेगा, क्रेडिट करना पड़ेगा। तो यहाँ मैं लिख देता हूँ टू मशीनरी अकाउंट, और अमाउंट आ जाएगा वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, यहाँ पर भी आ जाएगा one lakh twenty thousand. Narration क्या आएगा, बीइंग मशीनरी रिड्यूस्ड, ठीक है, ओके। उसके बाद आगे चेक करते हैं, आगे क्या बोला है, आगे बोला है इन्वेंट्रीज, इन्वेंट्री का भी नया वैल्यू दिया नहीं, इन्वेंट्री में डायरेक्ट बाय बोला है, ठीक है, ये याद रखना, टू बोलेंगे तो कंपेयर करते हैं, अगर बाय बोला तो डायरेक्टली वही ले लेते हैं, मतलब ट्वेंटी थाउजेंड ही आएगा हमारी एंट्री में। और ये जो रिड्यूस वर्ड है ये इसके लिए भी एप्लीकेबल है, reduce inventories by twenty thousand. Inventories again मेरे एसेट्स है, एसेट्स की वैल्यू कम हो रही है तो क्या हो जाएगा, क्रेडिट हो जाएगा। मैं लिख देता हूँ टू इन्वेंट्रीज, ऊपर आ जाएगा Capital Reduction, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ Capital Reduction अकाउंट हो जाएगा डेबिट, अमाउंट आ जाएगा डायरेक्टली ट्वेंटी थाउजेंड, ट्वेंटी थाउजेंड। मैं एक बार चेक कर लेता हूँ ट्वेंटी था क्या, हाँ ट्वेंटी थाउजेंड। नरेशन क्या आ जाएगा, नरेशन आएगा बीइंग इन्वेंट्रीज रिड्यूस। उसके बाद किसको रिड्यूस करना है, उसके बाद हमको रिड्यूस करना है, आगे बोला है प्रोवाइड डाउटफुल डेट्स, थर्टी थाउजेंड का डाउटफुल डेट्स है, डाउटफुल डेट्स मतलब डेटर्स, देखो यहाँ पर डेटर्स दिख रहा है क्या, डाउटफुल डेट्स हम लोग डेटर्स में से क्या करते थे, माइनस करते थे। तो इसकी भी journal entry कैसे होगी, एसेट्स अगर कम हो रहा है, अगर डेटर्स की वैल्यू कम हो रही है तो डेटर्स को नीचे लिखना पड़ेगा, तो मैं लिख देता हूँ टू डेटर्स, ऊपर किसका नाम आएगा, अगेन Capital Reduction, तो Capital Reduction अकाउंट डेबिट थर्टी थाउजेंड है, थर्टी थाउजेंड, थर्टी थाउजेंड, ठीक है। तो डेटर्स की भी वैल्यू क्या हो गई, कम हो गई। अब डेटर्स की वैल्यू भी कम हो गई, और चेक करते और कुछ समय बोला है कि हम लोग को, आगे समय बोला है हम लोगों को, अ, write off all intangible asset, सारे इंटेंजिबल एसेट्स को क्या करना है, राइट ऑफ करना है, मतलब सब्ट्रैक्ट करना है। देखो एक ही इंटेंजिबल एसेट यहाँ नजर आ रहा है हम लोगों को, वो है अस्सी हज़ार का पेटेंट्स, ठीक है। तो पेटेंट्स डेबिट में, डेबिट की चीज़ को कम करने के लिए क्या करना पड़ेगा, क्रेडिट करना पड़ेगा, करेक्ट, ओके। आगे है ना, जब मैं सम कर रहा था तो मैंने ना यहाँ पर रिजर्व्स एंड सरप्लस में कुछ चीज़ देखा था। रिजर्व्स एंड सरप्लस में ना पीएनएल अकाउंट दिया और माइनस में दिया, ये माइनस में दिया तो क्या रिप्रेजेंट करता है पता है, ये ना पिछले साल के लॉसेज है। ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, तीन लाख नब्बे हज़ार, ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि पिछले साल के जो लॉसेज है ये वो चीज़ है। तो हम लोग क्या करते हैं, कभी भी कॉर्पोरेट Restructuring का समय आएगा और उसमें अगर पीएनएल अकाउंट इस तरीके से अगर नेगेटिव बैलेंस दिया ना, इसका मतलब ये फिक्टिशियस एसेट है, ठीक है। और फिक्टिशियस एसेट्स को भी राइट ऑफ करना पड़ता है, इसके बारे में लोग बोलेंगे नहीं, बट ये हम लोग को समझना है और पहले से ही कर देना है। तो इसकी journal entry क्या आएगी, इसकी journal entry मैं यहाँ पर कर देता हूँ। इसकी journal entry का नंबर है हमारा एट आ जाएगा। तो यहाँ मैं डाल देता हूँ एट, एंड क्योंकि दोनों ही एसेट है तो दोनों ही नीचे आ जाएंगे, दो बार मुझे टू लिखना पड़ेगा, एक बार पेटेंट्स के लिए यहाँ पर आ जाएगा पेटेंट्स का अकाउंट और यहाँ पर आ जाएगा पी एन एल अकाउंट, ठीक है। एंड ऊपर किसका नाम आएगा, ऊपर आ जाएगा सी आर का नाम, ठीक है। Capital Reduction अकाउंट क्या हो जाएगा, डेबिट। इंटेंजिबल जो, एसेट्स थे उसका अमाउंट है, इंटेंजिबल का था अस्सी हज़ार, एंड जो पी एन एल था उसका तीन था नब्बे, तो मैं पी एन एल के सामने लिख देता हूँ तीन लाख नब्बे हज़ार, एंड जो हमारा ये है इसके सामने लिख देता हूँ अस्सी हज़ार, एंड टोटल करके मैं Capital Reduction के सामने लिख देता हूँ eighty thousand plus three lakh ninety thousand, तो आ रहा है फोर लाख सेवेंटी, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ फोर लाख सेवेंटी थाउजेंड। नरेशन क्या आएगा, being patents and P N L written off. और उसके बाद कोई और journal entry तो बचा नहीं है, लेकिन हम लोग चेक कर लेते हैं, हम लोग को आगे कुछ बोला है। आगे बोला है assume that the proposal was duly approved, और आगे बोला है पास journal entry, journal entry तो पास कर दिया मैंने। अच्छा, पास journal entry करने के बाद Capital Reduction का अकाउंट बनाना पड़ेगा ना, तो वो मैं बनाऊंगा। वैसे सब मैं बोला नहीं, फिर भी बनाना पड़ेगा, बिकॉज इसके अंदर से हम लोग को क्या मिलता है, कैपिटल रिजर्व, ठीक है। और आगे बोला है show companies post construction balance sheet, post construction balance sheet बनाने बोला है, ठीक है। तो पहले मैं एक काम करता हूँ, पहले Capital Reduction अकाउंट बना देता हूँ, फिर मैं आपको balance sheet कैसे बनाना वो भी बता दूंगा। यहाँ पर आ जाएगा डेबिट, यहाँ पर आ जाएगा क्रेडिट। आई होप आपको याद होगा कि Capital Reduction कैसे बनाते हैं। अगर Capital Reduction क्या हो रहा है, क्रेडिट हो रहा है, तो हम लोग क्रेडिट साइड पे एंट्री करते हैं, लेकिन नाम लेंगे इक्विटी शेयर कैपिटल का और अमाउंट कौन सा आएगा जो सीआर के सामने, ठीक है। तो Capital Reduction क्रेडिट हो रहा है तो क्रेडिट साइड पे जाके मैं लिख देता हूँ by equity share capital, amount है तीन लाख साठ हज़ार, ठीक है। उसके बाद फिर से पीएनएल में जाते हैं, अगेन Capital Reduction क्या हो रहा है, क्रेडिट हो रहा है, क्रेडिट हो रहा है तो हम लोग लिखेंगे ten percent preference shares, amount आएगा जो Capital Reduction के सामने कितना है, फोर्टी थाउजेंड। तो मैं बाय में लिख दूंगा by ten percent preference shares, amount आ रहा है फोर्टी थाउजेंड। उसके बाद आगे बढ़े, उसके बाद Capital Reduction फिर से क्रेडिट हो रहा है, इस बार बीस हज़ार से क्रेडिट हो रहा है, लेकिन लिखेंगे एट परसेंट डिबेंचर। तो बाय में मैं जाके लिख देता हूँ by eight percent debenture, by eight percent debenture, amount है ट्वेंटी थाउजेंड, तो मैं यहाँ लिख दूंगा ट्वेंटी थाउजेंड। उसके बाद आगे बढ़े तो आगे हम लोग को, Capital Reduction वापस से क्रेडिट में, तो बाय ट्रेड क्रेडिटर्स दो लाख बीस हज़ार, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ by trade creditors, by trade creditors और अमाउंट आ जाएगा टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है, ओके। और फिर Capital Reduction डेबिट हो रहा है एक लाख बीस हज़ार, डेबिट हो रहा है तो डेबिट साइड पे, लेकिन लिखेंगे क्या, टू मशीनरी। डेबिट हो रहा है तो डेबिट साइड, क्रेडिट हो रहा है तो क्रेडिट साइड। यहाँ मैं लिख देता हूँ टू मशीनरी, अमाउंट आ जाएगा वन लाख ट्वेंटी जो कि मशीनरी का था, ठीक है, ओके। देखो ये रहा मशीनरी का वन लाख ट्वेंटी। उसके बाद Capital Reduction फिर से डेबिट हो रहा है, इस बार आएगा टू इन्वेंट्रीज, लेकिन बीस हज़ार, तो मैं जाके लिख देता हूँ टू इन्वेंट्रीज, बीस हज़ार, ठीक है। तो इन्वेंट्रीज भी हो गया। इन्वेंट्रीज के बाद फिर से Capital Reduction डेबिट हो रहा है, इस बार टू डेटर्स है तीस हज़ार, तो मैं लिख देता हूँ टू डेटर्स तीस हज़ार, टू डेटर्स तीस हज़ार। उसके बाद अगर हम लोग आगे जाए तो दो बार Capital Reduction डेबिट हुआ है, लेकिन इसमें दो है। पहले आएगा टू पेटेंट्स, फिर आएगा to, uh, P N L profit and loss account. तो मैं लिख देता हूँ to, uh, patents to profit and loss account, ठीक है। प्रॉफिट एंड लॉस तो तीन नब्बे, थ्री लाख नाइन्टी थाउजेंड, और जो हमारा पेटेंट्स है, पेटेंट्स था एटी थाउजेंड, ठीक है। अब टोटल करके चेक करना है कि टोटल कितना आ रहा है, तो मैं ज़रा दोनों साइड का टोटल कर लेता हूँ ज़रा। तीन लाख साठ हज़ार प्लस चालीस हज़ार प्लस बीस हज़ार प्लस दो लाख बीस हज़ार, तो आ रहा है six lakhs forty. Credit side का आ रहा है six lakhs forty thousand. Debit side का टोटल करें तो डेबिट साइड का आ रहा है one lakh twenty plus twenty thousand plus thirty thousand plus eighty thousand plus three lakh ninety thousand, six lakh forty. देखो दोनों साइड एग्जैक्टली सेम आ रहा है, मतलब टैली हो रहा है, इसमें गैप ही नहीं आ रहा है। इसका मतलब इस सम में कैपिटल रिजर्व नहीं है, तो उसकी journal entry भी करने की ज़रूरत नहीं है। balance sheet में कैपिटल रिजर्व आएगा क्या? नहीं आएगा, ठीक है। अगर आता, अगर सपोज यहाँ पर कैपिटल रिजर्व आता ना तो उसकी एंट्री में रिजर्व्स एंड सरप्लस के अंदर कर देता, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अभी हम लोग को balance sheet भी बनाना है, तो मैं आपको बता दूं balance sheet का फॉर्मेट तो वो लोग हम लोग को क्वेश्चन में ही दे देते हैं। देखो यही इक्विटी एंड लाइबिलिटी, ये वही balance sheet है जो हम लोग, अ, फाइनल अकाउंट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी में बनाते हैं। तो सेम balance sheet हमको बनाना है, फॉर्मेट बना बनाया दिया है, ठीक है। तो देखो यहाँ पर मैंने भी आप लोगों के लिए फॉर्मेट बना दिया है। ये हमारा इक्विटी एंड लाइबिलिटी, इसके अंदर सबसे पहले आता है शेयर होल्डर फंड, फिर आता है नॉन करंट लाइबिलिटी और फिर आता है करंट लाइबिलिटी। ये मेन हेडिंग है, फिर इसके अंदर हम लोग सारी एंट्रीज करते हैं, ठीक है। फिर ऐसे ही सेम टू सेम हमारा आता है नॉन करंट एसेट्स और फिर आता है करंट एसेट्स। दो ही मेन हेडिंग होते हैं जिनके अंदर हम लोग सब कुछ डाल देते हैं, ठीक है। एंड then फिर उसके बाद सम स्टार्ट करने से पहले आपको पता है कि हमको क्या बनाना पड़ता है, हमको बनाना पड़ता है नोट्स टू accounts, ठीक है। तो हमारा नोट नंबर वन क्या होगा, नोट नंबर वन होगा शेयर कैपिटल का, तो मैं लिख देता हूँ शेयर कैपिटल। आप चाहो तो विदाउट नोट्स भी balance sheet बना सकते हो, टैली हो जाएगा, ठीक है। लेकिन मैं क्योंकि हम लोग फर्स्ट टाइम कर रहे हैं तो हम लोग पूरा जो पार्ट है ना वो सेम टू सेम लिख के ही सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग लिख देंगे यहाँ पर हम लोग का note number one share capital. क्या सब में इक्विटी और प्रेफरेंस शेयर कैपिटल हम लोग को सब में दिया है? हाँ दिया है। तो मैं ज़रा चेक कर लेता हूँ। देखो सबसे पहले आपको ना balance sheet में जाके चेक करना है। देखो यहाँ पर दिया ना, नोट में ही दिया, फोर्टी थाउजेंड इक्विटी शेयर्स था चार लाख का, और प्रेफरेंस शेयर्स भी दिया था एक लाख। तो, अ, मैं जाता हूँ यहाँ पर एंड यहाँ पर जाके लिख देता हूँ डायरेक्टली फोर्टी थाउजेंड इक्विटी शेयर्स है, ठीक है। तो फोर्टी थाउजेंड इक्विटी शेयर्स है ठीक है, दस रुपये के थे फोर्टी थाउजेंड इक्विटी शेयर्स, जिनको हमने कन्वर्ट करके कितने रुपए का कर दिया पता है, वन रुपीज़। वन रुपी कैसे? क्योंकि हमने उसमें से नौ रुपया माइनस कर दिया था, राइट, याद है आपको? थोड़ा चेक करो, यहाँ पर मैं बता देता हूँ journal entry के अंदर। देखो इक्विटी शेयर कैपिटल डेबिट हो गया चार लाख, तो चार लाख में से चार लाख गया तो क्या हो गया, जीरो हो गया, ठीक है। फिर हमने इक्विटी शेयर कैपिटल फिर से क्रेडिट किया है, ठीक है, कितना क्रेडिट किया था हम लोग ने, फोर्टी थाउजेंड। ये फोर्टी थाउजेंड कैसे आया, फोर्टी थाउजेंड इंटू वन, मेरे पास दस रुपये के शेयर थे, उसमें से नौ रुपये तो मैंने रिड्यूस कर दिया, तो अब जो शेयर्स बचे ना उनकी वैल्यू एक रुपया है, ठीक है। तो ये मैंने ये वाला ये ले लिया। इसमें भी ऐसी होगा, प्रेफरेंस शेयर्स एक लाख दिया है क्रेडिट में, क्रेडिट की चीज़ को अगर डेबिट करेंगे तो माइनस हो जाएगा, तो एक लाख एक लाख तो जीरो हो गया। फिर मैंने नया thirteen percent preference shares issue किया जिसका वैल्यू कितना है, सिक्सटी थाउजेंड है। तो मैं यहाँ पर जाऊँगा, मेरे जो नए प्रेफरेंस शेयर्स है वो मैं लिखूंगा यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर आएंगे टेन थाउजेंड ही है मेरे प्रेफरेंस शेयर्स, लेकिन इस बार जो प्रेफरेंस शेयर्स है ना उनका परसेंटेज कितना है, थर्टीन परसेंट, ठीक है। तो थर्टीन परसेंट प्रेफरेंस शेयर्स आएंगे और वो भी कितने रुपीज़ के आएगा, रुपीज़ सिक्स ऑफ रुपीज़ सिक्स, और इसकी वैल्यू है सिक्सटी थाउजेंड। और फिर और कोई तो एंट्री है नहीं तो टोटल कर देंगे। टोटल करें तो टोटल आएगा वन लाख रुपीज़, ठीक है। सिक्सटी थाउजेंड और फोर्टी थाउजेंड को प्लस करेंगे तो हमको शेयर कैपिटल का टोटल मिल गया। शेयर कैपिटल का टोटल कितना आ रहा है, वन लाख रुपीज़, ठीक है। यह याद रखना कि हम लोग ने पहले जब किए थे, ठीक है, तब वो दस रुपये का था और दोनों ही दस रुपये के थे, बट अब एक रुपये का हो गया और एक छः रुपये का हो गया। कैसे? Because इस दस में से हमने नौ माइनस कर दिया और ये भी दस ही था, दस में से हमने चार माइनस कर दिया, ठीक है, ओके। तो अब आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग को फॉर्मेट वाइज दूसरा आता है reserves and surplus, but reserves and surplus में कोई एंट्री नहीं है बिकॉज सम के अंदर जो रिजर्व था उसको तो हमने क्या कर दिया, राइट ऑफ कर दिया ना। ये था तीन लाख नब्बे हज़ार, लेकिन इसको राइट ऑफ कर दिया तो रिजर्व एंड सरप्लस क्या हो जाएगा, जीरो। तो मैं रिजर्व एंड सरप्लस के सामने डैश कर देता हूँ, बनाने की ज़रूरत नहीं है। ये आ जाएगा नोट नंबर वन, इसके सामने मैं लिख देता हूँ एक लाख, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़े तो आता है डिबेंचर। तो डिबेंचर का मैं नोट बना देता हूँ। डिबेंचर के अंदर हमने एंट्री भी की हुई है ना, तो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ नोट नंबर टू। यहाँ पर ऐसा आ जाएगा नोट नंबर टू, ठीक है। This is L T B, long term borrowing, जिसके अंदर आता है डिबेंचर, ठीक है। अब जो डिबेंचर है, पहले वाले जो डिबेंचर्स है उसको तो हमने कैंसिल कर दिया ना, उसको तो हमने उड़ा दिया। देखो डिबेंचर्स यहाँ पर क्वेश्चन में दिया था, कितना दिया था डिबेंचर, ये दो लाख दिया था ना डिबेंचर, वो भी एट परसेंट वाले थे, क्रेडिट में दिया था। क्रेडिट की चीज़ को हमने ना journal entry में क्या कर दिया, डेबिट कर दिया, मतलब ये दो लाख तो चले गए। और लेकिन नया इशू भी किया है क्रेडिट में, ये जो नया इशू किया ना हमको यही लेना है directly, thirteen point five percent preference है जिनकी वैल्यू अस्सी हज़ार है। तो मेरा नया डिबेंचर है जो मैंने नया इशू किया, तो यहाँ पर डायरेक्टली आ जाएगा साढ़े तेरह परसेंट डिबेंचर, हंड्रेड ईच, और यहाँ पर मैं डाल देता हूँ अस्सी हज़ार रुपये, ठीक है, ओके। फिर ये डिबेंचर का मैं क्या कर दूंगा, टोटल कर दूंगा। ये अस्सी हज़ार कैसे आया, सॉरी अस्सी हज़ार नहीं, एक लाख अस्सी हज़ार आएगा, दो लाख था ना।
यहाँ पर भी मैं journal entry में ठीक कर देता हूँ, सॉरी, दो लाख में से बीस हज़ार गया तो एक लाख अस्सी आएगा, ठीक है। ओके, तो, तो हम लोग यहाँ पर जाते हैं एंड यहाँ पर मैं डाल देता हूँ एक लाख अस्सी हज़ार रुपये, ठीक है। यहाँ पर आ जाएगा one lakh eighty thousand rupees, यहाँ पर आ जाएगा डिबेंचर के सामने वन लाख एटी थाउजेंड, ठीक है। और ये हमारा है नोट नंबर टू, ठीक है। सो ये अपना टोटल आ जाएगा। यहाँ पर मैं भी डाल देता हूँ एक लाख अस्सी हज़ार और हमारा टोटल भी वही रहेगा एक लाख अस्सी हज़ार, ठीक है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं नोट नंबर थ्री में। नोट नंबर थ्री आएगा अपना करंट लाइबिलिटीज़ के ऊपर आई गेस, ठीक है, बिकॉज सब में, अ, शॉर्ट टर्म बोरोइंग तो था ही नहीं तो नील कर देते। ट्रेड पेबल क्रेडिटर्स था, मैं डायरेक्टली, क्योंकि मैंने भी मेरे फॉर्मेट में पहले ट्रेड क्रेडिटर्स बनाया है, ट्रेड पेबल्स है, तो ट्रेड पेबल के ऊपर ही हम लोग नोट बना देते हैं। यहाँ मैं डाल देता हूँ ट्रेड पेबल, ट्रेड पेबल में क्रेडिटर्स आते हैं, सब में क्रेडिटर्स थे क्या? हाँ, सब में क्रेडिटर्स दिया था। सब में क्रेडिटर्स हम लोग को कितना दिया था? सिक्स लाख सिक्सटी थाउजेंड, उसमें से राइट ऑफ करना था, क्रेडिट में दिया है, क्रेडिट की चीज़ को डेबिट करेंगे तो क्या हो जाता है? माइनस हो जाता है। कितना माइनस करना है? दो लाख बीस हज़ार। कहाँ से मिला ये? journal entry से। देखो journal entry में ना ट्रेड क्रेडिटर्स क्या हो रहे थे? डेबिट हो रहे थे ना, और क्रेडिटर्स क्रेडिट में होते। क्रेडिट की चीज़ को कम करने के लिए क्या करना पड़ता है? माइनस, ठीक है। तो क्रेडिट की चीज़ है, माइनस करेंगे तो डेबिट हो जाता है। तो ये दो लाख बीस हज़ार अगर मैं छः लाख चालीस में से छः लाख साठ हज़ार में से हटाऊंगा तो कितना बचेगा? फोर लाख फोर्टी थाउजेंड, ठीक है। और यही इसका टोटल है, बिकॉज सब में बिल्स पेबल नहीं दिया है, तो इसी को मैं टोटल कर देता हूँ, फोर लाख फोर्टी थाउजेंड आ जाएगा। एंड इसको हम लोग कहाँ लिख देंगे? डायरेक्टली जाके ट्रेड पेबल के सामने मैं लिख देता हूँ, नोट नंबर आने वाला है, पर आ जाएगा note number three, four lakh forty thousand. Short term borrowing तो है ही नहीं, डायरेक्टली नील कर देता हूँ, इसका नोट भी बनाने की जरूरत नहीं, शॉर्ट टर्म प्रोविजन भी है तो डैश कर देता हूँ। अदर करंट लाइबिलिटी है क्या, सब मैं चेक कर लेता हूँ। अदर करंट लाइबिलिटी है दस चालीस हज़ार, और इसमें कोई एडजस्टमेंट नहीं था तो डायरेक्टली लिख देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ फोर्टी थाउजेंड और टोटल कर देता हूँ, ठीक है। तो लाइबिलिटी का भी अपन टोटल कर सकते हैं, तो ज़रा चेक कर लेते हैं। टोटल एक लाख प्लस एक लाख अस्सी हज़ार प्लस चार लाख चालीस हज़ार प्लस चालीस हज़ार, तो आ रहा है सेवन लाख सिक्सटी थाउजेंड, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, सेवन लाख सिक्सटी थाउजेंड यहाँ नीचे डाल देता हूँ, सेवन लाख सिक्सटी थाउजेंड, ठीक है। ये हो गया अपना लाइबिलिटी का पार्ट खत्म। लाइबिलिटी का पार्ट खत्म हो गया, उसके बाद एसेट्स का पार्ट करना है, ठीक है। क्या सब में टेंजिबल फिक्स्ड एसेट्स हमको दिया था? हाँ, कई सारे टेंजिबल फिक्स्ड एसेट्स दिए थे जिनमें से अपने को कुछ कम भी करना था, ठीक है। इनटेंजिबल एसेट्स तो नील हो गया, तो मैं इसको अब भी नील कर देता हूँ, इसके सामने डैश कर देता हूँ, ठीक है। इन्वेस्टमेंट भी सब में नहीं था तो डैश कर देता हूँ। अदर करंट एसेट्स भी नहीं था, ट्रेड रिसीवेबल था, इन्वेंट्री था, CC cash and cash equivalent था, short term loans and advances नहीं था तो डैश कर देता हूँ। जो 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 चीज़ नहीं है उसके लिए करने की ज़रूरत नहीं है। डायरेक्टली अभी नोट आएगा, नोट नंबर थ्री के बाद टेंजिबल एसेट्स का आएगा नोट नंबर फोर, ठीक है। तो मैं यहाँ जाके बना देता हूँ नोट नंबर फोर, यहाँ पर आ जाएगा नोट नंबर फोर, ये है अपना टेंजिबल फिक्स्ड एसेट्स। हाँ, इनटेंजिबल भी चला गया ना, जीरो हो गया, वो अपने पेटेंट्स था उसको उड़ा दिया। तो इसके अंदर सबसे पहले आएगा अपना टेंजिबल एसेट्स के अंदर, टेंजिबल एसेट्स के अंदर सबसे पहले आएगा, यहाँ पर चेक करें तो टेंजिबल में दो है, बिल्डिंग और मशीनरी। बिल्डिंग चार लाख है, इसको टच ही नहीं किया तो ये ऐसे ही आ जाएगा। यहाँ मैं लिख देता हूँ building, building as it is चार लाख, कोई कंफ्यूजन नहीं है इसमें, ठीक है। प्लांट, प्लांट सब में हमको दिया था दो लाख साठ हज़ार, ठीक है, टू लाख सिक्सटी, लेकिन उसमें से रेड्यूस भी तो करना था अपने को, रेड्यूस करना था वन ट्वेंटी जो अपने journal entry में किया था। तो यहाँ पर कितना आएगा, वन लाख फोर्टी थाउजेंड आ जाएगा, वन लाख फोर्टी थाउजेंड, और यही हमारा क्या बन जाएगा टोटल। आप लोग को फिर से मैं बता दूं, यहाँ पर चेक करवा देता हूँ। देखो यहाँ दिया था टू लाख सिक्सटी, राइट, और नीचे नया वैल्यू दिया था ना रिड्यूस टू वन लाख फोर्टी, ठीक है। तो journal entry में मैंने वन ट्वेंटी लिया था, इसलिए मैंने वन ट्वेंटी सब्ट्रैक्ट कर दिया, माइनस कर दिया। टू सिक्सटी में से वन ट्वेंटी गया तो कितना बचा, वन फोर्टी, ठीक है। तो वन लाख फोर्टी और इसको टोटल कर देते हैं तो टोटल हो जाएगा चार लाख रुपए प्लस एक लाख चालीस हज़ार, तो आ रहा है फाइव लाख फोर्टी। मैं यहाँ लिख देता हूँ फाइव लाख फोर्टी थाउजेंड। ये हो गया अपना टोटल टेंजिबल एसेट्स का। इसको भी जाके मैं balance sheet में डाल देता हूँ, जैसे जैसे होते जाते हैं वैसे वैसे लिखते जाने का। यहाँ पर डाल देते हैं हम लोग five lakh forty thousand, check कर लेता हूँ एक बार, फाइव लाख फोर्टी, ठीक है। उसके बाद हम लोग को एक और एक नोट बनाना है which is note number five, trade receivable का डायरेक्टली, ठीक है। तो मैं चेक कर लेता हूँ डायरेक्टली ट्रेड रिसीवेबल ही है ना। उसके बाद हाँ देखो करंट इन्वेस्टमेंट तो नील था, इन्वेंट्री है पहले, लेकिन क्योंकि मैंने ट्रेड रिसीवेबल लिखा है पहले तो मैं पहले डेटास की एंट्री पहले कर देता हूँ। वन लाख सिक्सटी थाउजेंड दिया है, तो डेटास में से भी हमको आर डी डी माइनस करना था, राइट। तो हम लोग जाते हैं, यहाँ मैं लिख देता हूँ डेटर्स, डेटर्स की वैल्यू जो थी उसमें से हम लोग क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। तो डेटर्स का वैल्यू हम लोग को कितना दिया सब में, डेटर्स का वैल्यू हम लोग को सब में दिया है one lakh sixty. One lakh sixty में से माइनस कितना करना है, यहीं पे देख लो, थर्टी थाउजेंड माइनस करना है। तो वन लाख सिक्सटी में से थर्टी क्या हो जाएगा, सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, तो एक लाख तीस बचेगा। तो मैं जाके यहाँ पर कर देता हूँ, यहाँ पर आएगा one lakh sixty minus thirty, तो बचेगा वन लाख थर्टी थाउजेंड, और यही इसका टोटल है, ठीक है। तो यहाँ पर ही मैं टोटल बना देता हूँ वन लाख थर्टी, और ये वन लाख थर्टी कहाँ चला जाएगा, डेटर्स के अंदर। तो मैं यहाँ पर ट्रेड रिसीवेबल जो है डेटर्स, यहाँ पर मैं डाल देता हूँ नोट नंबर फाइव, यहाँ पर डाल देता हूँ नोट नंबर फाइव, और आ जाएगा ये हम लोग का वन लाख थर्टी थाउजेंड, ठीक है। ये भी मैं फाइव लाख फोर्टी देता हूँ, फाइव लाख फोर्टी थाउजेंड। उसके बाद short term loans and advances तो यानी C C E cash and cash equivalent था, लेकिन उसके लिए नोट बनाने की जरूरत नहीं बिकॉज कोई एडजस्टमेंट ही नहीं था कैश के ऊपर, राइट। तो मैं cash and cash equivalent directly लिख देता हूँ। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट दिया है, नहीं दिया, डैश।
ओके, सो एक सेकेंड ना, हम लोगों का डेटर्स करंट इन्वेस्टमेंट्स नील दिया है, इन्वेंट्रीज वन लाख सिक्सटी दिया हुआ है एंड डेटर्स वन लाख टेन दिया हुआ है, ठीक है। तो मैं काम करता हूँ, यहाँ पीछे जाता हूँ एंड चेंजेस कर देता हूँ। तो यहाँ पर जो हमारा डेटर्स है ये वन लाख सिक्सटी नहीं है, ये वन लाख टेन थाउजेंड है एंड वन लाख टेन में से अगर थर्टी थाउजेंड जाएगा तो कितना बचेगा, तो बचेगा हम लोग के लिए, माइनस करके चेक कर लेते हैं, one lakh ten thousand minus thirty thousand तो आ रहे एट्टी थाउजेंड। तो यहाँ पर आ जाएगा एट्टी थाउजेंड, टोटल भी कितना होगा एट्टी थाउजेंड, ठीक है। तो मैं यहाँ से ये वन थर्टी हटा देता हूँ और यहाँ पर हम लोग डाल देते हैं, हम्म, एटी थाउजेंड, ठीक है। एंड देन फिर इन्वेंट्रीज भी आएगा, इन्वेंट्रीज मैं डायरेक्टली यहीं पे कर देता हूँ, इन्वेंट्रीज से भी हम लोग को सब्ट्रैक्ट करना था, ठीक है, उसका भी एक नोट बन जाएगा। क्या करेंगे, कितना दिया वन सिक्सटी दिया ना, तो वन सिक्सटी में से हम लोग ट्वेंटी माइनस कर देंगे, वन सिक्सटी में से ट्वेंटी गया तो कितना बचेगा वन फोर्टी। तो मैं डायरेक्टली कर देता हूँ यहाँ पर वन फोर्टी एंड यहाँ पर ब्रैकेट में शो कर देता हूँ वन सिक्सटी था पुराना वैल्यू, उसमें से ट्वेंटी माइनस कर दिया तो यहाँ पर आ जाएगा सेम। एंड देन हम लोग टोटल कर देंगे बिकॉज बाकी कोई चीज़ नहीं दिया है, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट भी ये भी नहीं है, टोटल करके चेक कर लेते हैं। अगर टैली हो गया तो मतलब सब कुछ सही है, नहीं हुआ तो हम लोग चेक कर लेंगे क्यों टैली नहीं हो रहा है, ठीक है। Five lakh forty thousand plus eighty thousand plus one lakh forty thousand, seven lakh sixty thousand tally हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाएगा सेवन लाख सिक्सटी थाउजेंड, ठीक है। जो एरर मुझसे हुए वो आपसे भी हो सकते हैं, इसलिए आप एग्जाम में दो तीन बार फिर से फिर से चेक करो, क्योंकि एक अमाउंट में भी अगर जीरो वगैरह ज़्यादा हो गया तो फिर ये टैली करेगा नहीं, ठीक है। तो ये था हमारा balance sheet के ऊपर video. Journal entries I guess आपको पहले से आता था, अगर नहीं आता होगा तो मेरे ख्याल से थोड़ा बहुत रिवाइज हो गया होगा इस सम के अंदर। एंड कैपिटल रिडक्शन अकाउंट कैसे बनाते हैं ये भी मैंने आपको एक बार बता दिया। मेन अभी हम लोग को जो सम्स करना है ना उसमें ज़्यादा प्रैक्टिस करना है कि जिसमें हमको balance sheet बनाना पड़े, ठीक है। ये वाला सम तो ज़्यादा ही ईजी था बिकॉज इसमें ज़्यादा एंट्रीज नहीं थी, तो हम लोग डायरेक्ट डायरेक्ट कर पाए, ठीक है। बट आगे आने वाले वीडियोस में हम लोग और दो तीन सम करेंगे जिसमें balance sheet बनाना होगा, तो आपका balance sheet का प्रैक्टिस हो जाएगा उसमें, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आपको पता है क्या करना है, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो।